नमस्कार, मैं हूं ranjeet kumar और शुरू हो चुका है desh ka mood meter. वक्फ के नाम पर अपने देश की संसदीय परंपरा को अगवा करने की कट्टरपंथी जिद का आज खुलासा करेंगे। दिखाएंगे कि जो संविधान के नाम पर हल्ला मचा रहे हैं उन्होंने कैसे इसी की आड़ में शरिया कानून थोपने की पूरी पक्की प्लानिंग कर ली। desh ka mood meter की दूसरी स्टोरी में दिखाएंगे दुनिया की महाशक्तियों की नई लिस्ट, जिसमें हिंदुस्तान ने रूस से लेकर जापान तक को पीछे छोड़ दिया है, और दिखाएंगे कि कैसे पूरी हुई है प्रधानमंत्री मोदी की पावर प्रतिज्ञा। लेकिन शुरुआत वक्फ पर बवाली एजेंडे के साथ। तो ये आपको पता होगा कि 26 जनवरी 1951 को देश में संविधान लागू हुआ था। तब से लेकर अब तक 73 वर्ष बीत चुके हैं। इन 7 दशकों में हिंदुस्तान की संसद में 4000 से ज्यादा विधेयक पेश किए गए और इनमें करीब 1000 विधेयक संसद के दोनों सदनों में पास होकर कानून बने। इनमें संविधान में तय प्रक्रिया का पालन हुआ। जिन विधेयकों पर संसद में विवाद या असहमति के हालात बने उन्हें JPC यानी कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में भेजा गया ताकि विवाद और असहमति को दूर कर जनहित का कानून बनाया जा सके। मैं ये सब बातें इसलिए गिना रहा हूं और बता रहा हूं क्योंकि पिछले महीने 8 अगस्त को भी यही हुआ। लोकसभा में पेश वक्फ संशोधन विधेयक को उसी संवैधानिक प्रक्रिया के तहत JPC में भेजा गया, जिसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों पार्टियों के सांसद हैं, जिसमें कई मुस्लिम सांसद भी शामिल हैं। यानी वक्फ संशोधन बिल पर JPC की जो रिपोर्ट आएगी उसमें सबका नजरिया शामिल होगा और उसी रिपोर्ट के आधार पर संसद में सर्वस्वीकार्य नया वक्फ संशोधन बिल पेश होगा। यह तो संसदीय परंपरा की बात हुई, लेकिन desh ka mood meter में आज बात उसी संसदीय परंपरा को अगवा करने की एक कट्टरपंथी जिद के पड़ताल के साथ, जिसके लिए हल्ला तो संविधान का मचाया जा रहा है और उसकी आड़ में इस्लामिक शरिया कानून का हिसाब गिनाया जा रहा है। सीधे सीधे अगर कहूं तो सवाल यही है कि वक्फ संशोधन बिल जब JPC के पास है तो क्यों उसके खिलाफ पूरे देश में मुसलमानों को भड़काया जा रहा है, उनमें झूठा डर फैलाया जा रहा है, क्यों उन्हें मुस्लिम विरोधी ठहराया जा रहा है? यह जिद क्यों कि वक्फ कानून में कोई बदलाव न किया जाए, उसे जस का तस रखा जाए?
पिछले 1.5 महीने में इस जिद के आगे सरकार को झुकने के लिए या यूं कहें कि झुकाने के लिए किस तरह एक खास तरह का इकोसिस्टम खड़ा किया गया, उस सब पर आपको गौर करना चाहिए। और उसमें से बहुत सारी चीजों के बारे में आप वाकिफ भी होंगे, लेकिन एक सिलसिलेवार तरीके से सरसरी निगाह उस पर डालिए कि क्या क्या हुआ पिछले कुछ दिनों में। वक्फ का शरिया कनेक्शन आपको बताया ही कि वो गिनाया गया और इसका हवाला देकर मुसलमानों को उकसाया गया। यह बताया गया कि उनके घर, मस्जिद, मदरसा, कब्रिस्तान सरकार सब हड़प लेगी और इस तरीके का एक झूठा नैरेटिव गढ़ा गया। वक्फ संशोधन बिल के खिलाफ देश भर में QR code scan करके एक अभियान चलाया गया, लेकिन हद तो यह है कि इसमें भगोड़ा आतंकी zakir naik को भी इस QR code वाले अभियान का चेहरा बनाया गया। आप सोचिए, जो शख्स इस देश में आतंक फैलाने के आरोप में जिस पर मुकदमे हैं और जो इस देश से कब का भागा हुआ है, उसे इस पूरे मुहिम का चेहरा बनाकर पेश किया गया। और कट्टरपंथी गैंग किसी न किसी बहाने सड़क पर उतरकर शक्ति प्रदर्शन का खेल दिखाता रहा। और इसकी हद तो यह हो गई है अब कि waqf bill पर चर्चा कर रही JPC के पास 1, 2, 10 हजार, 20 हजार नहीं, लाख 2 लाख नहीं, 1.25 करोड़ चिट्ठियां पहुंची हैं। लेकिन उन सारी चिट्ठियों का मजमून बिल्कुल एक जैसा है, बिल्कुल एक है। वक्फ पर नया बिल कबूल नहीं, यह बात सब में कॉमन है, बस ईमेल आईडी अलग अलग। waqf bill पर बनी JPC के सदस्य और बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने यही मुद्दा अब उठाया है और उन्होंने कहा है कि JPC के मुखिया जब Jagdambika Pal को उन्होंने जो चिट्ठी लिखी है उसमें क्या क्या लिखा है आपको एक बार जानना चाहिए। उन्होंने लिखा कि बिल के विरोध में एक जैसे मजमून वाले 1.25 करोड़ चिट्ठियां चौंकाने वाली है, क्योंकि सबका जो चिट्ठी का ईमेल आईडी, मतलब भेजने वाली की आईडी अलग अलग भले ही है, लेकिन उन चिट्ठियों में शब्द सा एक ही बात लिखी गई है, एक एक शब्द वही है सारी चिट्ठियों में। इतनी अप्रत्याशित तादाद में आज तक, मतलब आप समझिए कि इस देश के संसदीय इतिहास में, JPC के इतिहास में आज तक संसद या उसके किसी भी कमेटी के पास इतनी चिट्ठियां कभी नहीं आई, किसी मामले में नहीं आई। इसमें कितनी भारत से है और कितनी भारत से बाहर की है, अब इसकी भी जांच किए जाने की जरूरत है। और हमारी विधायी प्रक्रिया की अखंडता और स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए यह बहुत जरूरी है। यह बात निशिकांत दुबे ने अपनी चिट्ठी में लिखी है। निशिकांत दुबे इन चिट्ठियों के पीछे आतंकी भगोड़ा zakir naik, मुस्लिम कट्टरपंथी संगठन और वहां से लेकर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI और बाहरी ताकतों का हाथ होने की बात भी कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि उन्होंने आशंका जताई है कि ये सब लोग शामिल हो सकते हैं इस मुहिम में, और इसकी मांग की है कि इन सब की जो संभावित भूमिका हो सकती है इस चिट्ठी अभियान में, उसकी जांच की जानी चाहिए।
Nishikant Dubey ने यह मांग इसलिए भी की और इनकी मांग को इसलिए भी गंभीरता से लिया जाना चाहिए क्योंकि इन्हीं 1.25 करोड़ चिट्ठियों का हवाला देकर विदेशों में हिंदुस्तान की छवि खराब करने की भी कोशिश होगी। यह माहौल बनाया जाएगा कि हिंदुस्तान की मौजूदा सरकार मुसलमान विरोधी है। ये देखिए कि इतनी बड़ी संख्या में मुसलमानों ने सरकार को ज्ञापन दिया, सरकार की पार्लियामेंट की कमेटी को यह बताया कि वो इसके पक्ष में नहीं है, इस कानून में बदलाव के पक्ष में नहीं है, बावजूद इसके ये कानून पास करा लिया गया। इसको लेकर एक माहौल बनाने की कोशिश होगी, ये हल्ला मचाया जाएगा कि हिंदुस्तान के धर्मनिरपेक्ष ढांचे को ताक पर रखकर वक्फ विरोधी कानून बनाया जा रहा है, जबकि हकीकत इसके ठीक उलट है। नया waqf bill संसदीय प्रक्रिया का पालन करके बनेगा, इसमें कोई दो मत नहीं। खुद सांसद होकर भी असदुद्दीन ओवैसी उसी भ्रम को फैलाने में जुटे हैं। हैरान करने वाली बात तो यह है, एक बार ओवैसी को सुनिए जो आज कहा है उन्होंने।
ये जो नरेंद्र मोदी की सरकार है वो वक्फ प्रॉपर्टीज को बचाने के लिए, वक्फ प्रॉपर्टीज को डेवलप करने के लिए, वक्फ प्रॉपर्टीज में एफिशिएंसी लाने के लिए ये बिल नहीं लाई है। ये बिल इसलिए लाया गया है ताकि हमेशा के लिए waqf board को ख़त्म कर दिया जाए। मुसलमानों से उनकी मस्जिदों को छीनना चाहते हैं, दरगाहों को छीनना चाहते हैं, कब्रिस्तानों को छीनना चाहते हैं, इसलिए इस बिल को लाए हैं लोग।
तो ओवैसी खुद को बैरिस्टर कहते हैं, लेकिन कानून में क्या लिखा हुआ है, जो नया बिल है उसके मसौदे में क्या लिखा हुआ है, उसका ड्राफ्ट क्या है, यह पढ़ने की बजाय और उस पर बात करने की बजाय वो सरकार की मंशा पे सवाल कर रहे हैं, उस सरकार की मंशा को सवालों के घेरे में ला रहे हैं कि सरकार की मंशा यह है कि इसके जरिए वो ऐसा ऐसा करना चाहती है। भाई अगर बिल में ऐसा नहीं लिखा है, अगर उसके ड्राफ्ट में ये बातें नहीं है, तो कोई सरकार अपने चाहने से, किसी सिर्फ के चाह लेने भर से थोड़ी ऐसा कर सकती है। बैरिस्टर होने के बावजूद, इतने सम्मानित और इतने लंबे समय तक सांसद रहने के बावजूद जब ओवैसी ऐसी बात कर सकते हैं तो आप सोचिए बाकी लोगों का क्या हाल होगा। ओवैसी लगातार पांचवीं बार जीतकर हिंदुस्तान की संसद में पहुंचे हैं, लेकिन वक्फ पर उनकी बोली नफरती मौलाना zakir naik की तरफदारी करती हुई दिखती है, हूबहू मेल खाती है, जिस पर धार्मिक नफरत फैलाने से लेकर आतंकियों के मददगार होने और देश विरोधी साजिश रचने का आरोप है जिस आदमी पे, उसकी भाषा के साथ हूबहू मैच करती है ओवैसी की बात। ये वही ओवैसी हैं जो इसी साल जून में आए लोकसभा चुनाव के नतीजों को लेकर पीएम मोदी और बीजेपी पर तंज कस रहे थे और कह रहे थे कि नई जो सरकार बनी है वो बैसाखियों की सरकार है, टीडीपी और जेडीयू के रहमो करम पर है, मोदी की ताकत खत्म हो गई है, ये सरकार ज्यादा दिन टिकेगी नहीं, तमाम बातें कह रहे थे।
और वही है वो ओवैसी waqf bill पर हिंदुस्तान के मुसलमानों को यह कहकर भड़का रहे हैं कि मोदी मुसलमानों से उनका सारा कुछ छीनने में लगे हुए हैं, उनका हक मारने में लगे हुए हैं। ओवैसी का यह उकसावा बेहद खतरनाक है, मुसलमानों को भड़काने वाला है, क्योंकि वो इशारों में कह रहे हैं कि waqf bill से मनमर्जी से बनाया गया है और मनमर्जी से संसद में इसे पास करवा लिया जाएगा, जबकि हकीकत इसके उलट है कि ओवैसी ये नहीं बता रहे कि विपक्षी पार्टियों के रुख के कारण ही इस बिल को JPC में भेजने की नौबत आई। और इसीलिए ओवैसी का उकसावा और भी खतरनाक है, क्योंकि उनकी बयानबाजी मजहबी फसाद को बढ़ावा दे रही है। उनकी जुबानी सुनिए और समझिए कि ओवैसी क्या कहना चाह रहे हैं और क्या करवाना चाह रहे हैं।
9,40,000 मुसलमानों के पास है, waqf board के पास है, waqf board के पास है। अभी ये 4 रियासतों में 10 लाख एकड़ किसकी है? हिंदू एंडोमेंट बोर्ड की। हम क्या बोल रहे नहीं, आपने कैसा है? अरे तुम्हारे बाप की दी हुई नहीं है ये, गवर्नमेंट की नहीं दी हुई है। हमारे आबा अजदाद ने अपने खून की गाढ़े पैसे की कमाई से इसको वक्फ किया है।
तो ओवैसी का लहजा, ओवैसी का तेवर देखिए। जो देश हिंदू बहुल है वहां सीधे बाप तक पहुंचने की हिमाकत करते हैं बात बात पे ओवैसी। जिस तरह मुसलमानों के लिए waqf board है, देश में हिंदुओं और उनकी संपत्ति के लिए कोई सरकारी बोर्ड नहीं है। यह बात ठीक है कि सरकारी मंदिरों पर सरकारी कब्जा है, लेकिन उसके लिए कोई waqf board जैसी कोई ऐसी ऑल इंडिया कोई ऐसा संगठन नहीं है और कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जिसके अंतर्गत लाखों करोड़ की जमीनें हैं। लेकिन ओवैसी को लोगों को उकसाना है तो कुछ भी कहेंगे, कुछ भी गिनाएंगे। सवाल तो यही है कि हिंदुस्तान में waqf board के नाम पर चल क्या रहा है? क्या इसकी पड़ताल की जिम्मेदारी सरकार के पास नहीं होनी चाहिए? ओवैसी 10 लाख एकड़ वक्फ संपत्ति की बात कर रहे हैं तो उसकी कमाई कहां जा रही है, कौन खा रहा है, वो किसके कब्जे में है? क्या इसकी जांच नहीं होनी चाहिए? वक्फ की जो संपत्ति आखिर पिछले 15 सालों में दो गुनी हो गई, वो कैसे हो गई? 4.5 लाख एकड़ बढ़कर कैसे 9,40,000 करोड़ एकड़ हजार एकड़ हो गया? क्या उसकी पारदर्शिता से जांच नहीं होनी चाहिए? उसका ब्यौरा देश के सामने नहीं आना चाहिए? दरअसल इन्हीं सवालों को तो दबाने की कोशिश कर रहे हैं लोग, क्योंकि इसकी अगर जांच हुई तो waqf board से जुड़े वो सारे राज खुल जाएंगे जिसे तुष्टिकरण के नाम पर पिछली सरकारें दबाती आई है। कांग्रेस और इंडी गठबंधन में शामिल विपक्षी पार्टियों को इसलिए मोदी सरकार का वक्फ संशोधन बिल पच नहीं रहा है।
उनके वो 40 प्रावधान नहीं पच रहे जो उनके किए धरे की पोल खोल देगा। उन्हें जवाब देते नहीं बनेगा कि waqf board को इतनी ताकत कैसे दे दी गई कि हिंदुस्तान की अदालतों का फैसला भी उन पर लागू नहीं होगा। वो जिस भी संपत्ति पर हाथ रख देगा वो उसकी हो जाएगी और फिर उसे किसी भी कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकेगी। खैर, यहां तक तो तुष्टिकरण का मसला था, इसे हिंदुस्तान और उसकी जनता ने अब तक बर्दाश्त किया। लेकिन जब वक्फ संशोधन बिल को रोकने के लिए zakir naik जैसे भगोड़े आतंकी का इस्तेमाल किया जाए, सोशल मीडिया पर उकसावे का अभियान चलाया जाए, दूसरे मुस्लिम देशों से उस पर बयानबाजी करवाई जाए और इस बिल को नहीं लाने के लिए हिंदुस्तान की सरकार को धमकाने की कोशिश की जाए, तो फिर इस पर गंभीरता से विचार करना होगा। इस हिमाकत के पीछे हिंदुस्तान विरोधी विदेशी ताकतों की चालबाजी समझनी होगी। नफरती साजिशों के पीछे उस किन लोगों का हाथ है, ये इसकी भी पड़ताल करनी पड़ेगी। बाकी रही बात waqf bill की, तो समझने वाले ये अच्छी तरह समझ लें कि हिंदुस्तान की संसदीय व्यवस्था को वक्फ और शरिया के नाम पर ब्लैकमेल करने का ख्वाब किसी हाल में पूरा नहीं होगा। इस देश की संसदीय परंपराएं बहुत मजबूत हैं और इस देश की जो संसद है वो सर्वोपरि है और किसी भी तरह से उसे दबाव में लेकर या मनमर्जी के जरिए उस पर कोई फैसला थोपने की कोशिश कामयाब नहीं हो पाएगी। तो desh ka mood meter में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद लौटेंगे तो दिखाएंगे दुनिया की महाशक्तियों की एक नई लिस्ट जिसमें टॉप पोजीशन पर हिंदुस्तान का तिरंगा लहरा रहा है।